हम अपने इर्द गिर्द बेशुमार चीज़ें देखते हैं, जैसे कुर्सी, मेज़, ग्लास, जग में दूध। ये सब चीज़ें कुछ ना कुछ जगह लेती हैं। जैसा कि अगर आप ग्लास में दूध डालें तो वो ग्लास के अंदर की जगह ले लेता है और ख़ाली ग्लास के मुकाबले में दूध से भरा हुआ ग्लास वज़न में ज़्यादा होता है। यानी ग्लास में डाले जाने वाला दूध जगह भी लेता है और इसका वज़न भी होता है। हर वो चीज़ जो रखने के लिए जगह घेरे और इसका वज़न भी हो, इसको मादा या मैटर कहते हैं। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का प्रोग्राम मादा या मैटर के बारे में है। मैटर तीन शक्लों में पाया जाता है, यानी सॉलिड, लिक्विड और गैस में। बर्फ़ सॉलिड या ठोस चीज़ है। अगर इसको पिघलाया जाए तो ये पानी में तब्दील हो जाती है, यानी ये माया या लिक्विड है। इसी तरह अगर इस पानी को 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाए तो ये भाप की सूरत में तब्दील हो जाता है। ये गैस है। आइए सबसे पहले गैस के मुतल्लिक गुफ्तगू करते हैं। गैस की सबसे अच्छी मिसाल हवा है, जो हर जगह मौजूद होती है। आप जानते हैं कि हवा मुख्तलिफ़ गैसों पर मुश्तमिल होती है। गैस के मॉलिक्यूल्स का दरमियानी फासला बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से उनके दरमियान मौजूद कशिश बहुत ही कम होती है। इस वजह से गैस के मॉलिक्यूल्स एक जगह से दूसरी जगह आज़ादाना सफ़र कर सकते हैं। इस हरकत के दौरान वो एक दूसरे से टकराते हैं और अपनी सिमत तब्दील करके दूसरी तरफ हरकत करना शुरू कर देते हैं। गैस को अगर गर्म किया जाए तो उसके मॉलिक्यूल्स के दरमियान मौजूद फासला बढ़ जाता है। गैस की ना तो कोई डेफिनेट वॉल्यूम होता है और ना ही कोई डेफिनेट शेप। गैस उस चीज़ का वॉल्यूम और शेप लेता है जिस चीज़ में उसको रखा जाए। आइए ये एक तजर्बे की मदद से देखते हैं। इन टेस्ट ट्यूब्स और इस कॉनिकल फ्लास्क में एक ग्राम टोबैको लिया गया है। आप देखिए कि अगर इस टोबैको को स्पिरिट लैम्प पे रख के गर्म किया जाए तो इसमें से धुआं निकल के इस टेस्ट ट्यूब में भर जाता है।
अब अगर इसको एक बड़ी टेस्ट ट्यूब में डाल के गर्म किया जाए तो आप देखेंगे कि धुआँ इस बड़ी टेस्ट ट्यूब में भी भर जाता है। अब अगर यही मिकदार कॉनिकल फ्लास्क में लेके गर्म किया जाए तो आप देखेंगे कि ये गर्म होके धुआँ पूरे कॉनिकल फ्लास्क में भर जाएगा। आपने देखा कि हमने हर दफ़ा एक ही मिकदार का टोबैको लिया और जब इसको मुख्तलिफ़ चीज़ों में डालकर गर्म किया तो गैस सारी जगह में फैल गई, चाहे वो एक छोटी सी टेस्ट ट्यूब थी या एक बड़ा सा फ्लास्क। इससे ये बात साबित होती है कि गैस उस सारी जगह में फैल जाती है जो इसको दी जाए और उस चीज़ की शेप लेती है जिसमें इसको डाला जाए। आइए अब लिक्विड्स के बारे में बात करते हैं। लिक्विड्स के मॉलिक्यूल्स गैस के मॉलिक्यूल्स के मुकाबले में कदरे करीब होते हैं, जिसकी वजह से उनके दरमियान मौजूद कशिश भी ज़्यादा होती है। लिक्विड के मॉलिक्यूल्स लिक्विड के अंदर एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकते हैं, लेकिन ये लिक्विड के बाहर नहीं जा सकते। अगर किसी मॉलिक्यूल में इतनी एनर्जी हो कि वो केमिकल बॉन्ड्स को तोड़ सके तो वो लिक्विड की सतह से होता हुआ बाहर निकल जाता है और वेपर्स की शक्ल ले लेता है। लिक्विड्स का एक डेफिनेट वॉल्यूम होता है, लेकिन इसकी कोई डेफिनेट शेप नहीं होती। ये उस चीज़ की शेप लेता है जिसमें इसको डाला जाए। आइए ये एक तजर्बे की मदद से देखते हैं। इस छोटे बीकर के अंदर 100 मिलीलीटर पानी लिया गया है। आप देखिए कि ये इस छोटे बीकर की शेप ले लेता है। अब अगर इस पानी को एक ग्रेजुएटेड सिलेंडर में डाला जाए तो आप देखिए कि इसका वॉल्यूम वही रहता है, यानी 100 मिलीलीटर रहता है, लेकिन अब ये इस ग्रेजुएटेड सिलेंडर की शेप ले लेता है। अब अगर इसी पानी को एक बड़े बीकर में डाला जाए तो देखिए इसका वॉल्यूम वही यानी 100 मिलीलीटर रहता है, लेकिन अब ये इस बीकर की शेप ले लेता है। अब अगर इसी पानी को एक कॉनिकल फ्लास्क में डाला जाए तो आप देखिए इसका वॉल्यूम अब भी 100 मिलीलीटर है, लेकिन अब इसने इस कॉनिकल फ्लास्क की शेप ले ली है।
सॉलिड्स के मॉलिक्यूल एक दूसरे के बहुत ही करीब होते हैं, जिसकी वजह से इनके दरमियान मौजूद कशिश बहुत ज़्यादा होती है। सॉलिड के मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करते हैं, यानी अपनी साकिन हालत के आगे पीछे हरकत करते हैं। सॉलिड्स की एक मखसूस शक्ल होती है, यानी एक डेफिनेट शेप होती है और डेफिनेट वॉल्यूम होता है। आइए ये एक तजर्बे की मदद से देखते हैं। ये एक कील है जिसका अपना एक डेफिनेट वॉल्यूम और एक डेफिनेट शेप है जिसमें इसको ढाला गया है। अब अगर आप इसको एक छोटे बीकर में या फिर एक ग्रेजुएटेड सिलेंडर में, एक बड़े बीकर में या कॉनिकल फ्लास्क में किसी में भी डाल दें तो ये अपनी शेप और वॉल्यूम बरकरार रखता है। अज़ीज़ तलबा, आइए अब मॉलिक्यूल्स के बारे में गुफ्तगू करते हैं। मैटर के अंदर मॉलिक्यूल्स हर वक्त हरकत करते रहते हैं। ये बात एक साइंसदान रॉबर्ट ब्राउन ने एक तजर्बे की मदद से प्रूव की। इस हरकत के दौरान किसी भी लिक्विड या गैस के मॉलिक्यूल्स एक और लिक्विड या गैस के मॉलिक्यूल्स के साथ मिक्स हो जाते हैं। इस चीज़ को डिफ्यूजन का नाम दिया गया है। आइए ये एक तजर्बे की मदद से देखते हैं। इस ग्रेजुएटेड सिलेंडर के अंदर पानी लिया गया है। अब अगर इसके अंदर इंक डाली जाए तो आपने देखा कि इंक और पानी एक दूसरे में मिल गए और पानी काले रंग का हो गया। यानी इंक के मॉलिक्यूल्स पानी के मॉलिक्यूल्स में घुल मिल जाते हैं। ये इन दोनों के मॉलिक्यूल्स की हरकत की वजह से होता है। जब पानी और इंक को मिलाया जाए तो इनके मॉलिक्यूल्स हरकत करते हुए एक दूसरे से टकराते हैं और एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ़ गैसेस के मॉलिक्यूल्स भी एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं। आइए ये एक तजर्बे की मदद से देखते हैं। इस सिलेंडर के अंदर हवा ली गई है, जबकि इस सिलेंडर में धुआँ लिया गया है। अब अगर आप इन दोनों के दरमियान मौजूद कार्ड को हटा दें तो आप देखेंगे कि धुआँ एयर के साथ मिक्स हो जाता है। अज़ीज़ तलबा, आइए अब सॉलिड्स के बारे में बात करते हैं। जैसा कि आपको पहले बताया जा चुका है, सॉलिड्स के अंदर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के बहुत ही करीब होते हैं, जिसकी वजह से उनके दरमियान मौजूद कशिश बहुत ज़्यादा होती है।
अब अगर इन मॉलिक्यूल्स को दूर किया जाए तो उनके ऊपर एक कुव्वत या फोर्स लगानी पड़ती है। जिस तरीके से अगर एक लोहे की सिला को मोड़ना हो तो उसके ऊपर ज़ोर ज़ोर से ज़रबें लगाई जाती हैं। इसी तरह अगर एक रबर बैंड को लेकर उसके ऊपर कुव्वत लगाई जाए तो इसकी लंबाई तब्दील हो जाती है। अब अगर इसको छोड़ दिया जाए तो ये अपनी असली हालत में वापस आ जाता है। इसी तरह अगर एक स्प्रिंग को एक तरफ से बांधकर दूसरी तरफ से खींचा जाए तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है या तब्दील हो जाती है। अब अगर इसको छोड़ दिया जाए तो ये अपनी असली हालत में वापस आ जाता है। इस खसूसियत को इलास्टिसिटी कहते हैं। किसी भी ठोस जिस्म की ये खसूसियत होती है कि वो हर उस कुव्वत की मज़ाहिमत करता है जो इसके हुज्म, शक्ल या उसकी लंबाई में तब्दीली लाने की कोशिश करे। इसको इलास्टिसिटी कहते हैं। किसी भी सॉलिड पर लगाई जाने वाली कुव्वत जो इसके वॉल्यूम, शेप या लेंथ को तब्दील करे, उसको स्ट्रेस कहते हैं। वो कुव्वत जो कि एक यूनिट एरिया या इकाई रकबे पे लगाई जाए, इसको स्ट्रेस कहते हैं। स्ट्रेस को यूँ भी लिखा जा सकता है कि stress is equal to force divided by area या एफ ओवर ए। इसके यूनिट ये होंगे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब अगर कुव्वत एक ऐसी तार पे लगाई जाए जिसकी लंबाई कैपिटल एल है और कुव्वत लगाने के बाद इसकी लंबाई स्मॉल एल बढ़ जाती है तो strain small L over L होता है, जहाँ पर कैपिटल एल तार की लंबाई है और स्मॉल एल तार की लंबाई में इजाफा है। किसी भी ठोस जिस्म में लाई जाने वाली तब्दीली इसके ऊपर लगाई जाने वाली कुव्वत के बराबर होती है। ये हुक्स लॉ है। इसको यूँ भी बयान किया जा सकता है कि stress over strain is equal to E which is a constant. जब भी किसी चीज़ के ऊपर इस तरीके से कुव्वत लगाई जाए कि उसकी लंबाई में तब्दीली आए तो इस हालत में इस कांस्टेंट को यंग्स मॉडुलस का नाम दिया जाता है और इसको वाई से जाहिर किया जाता है।
हर चीज़ की शिनाख्त उसकी डेंसिटी से की जा सकती है, जो हर चीज़ के लिए मखसूस होती है। डेंसिटी की तारीफ़ कुछ यूँ की जा सकती है कि इकाई हुज्म में कमियत की मिकदार को डेंसिटी कहते हैं। डेंसिटी को यूँ भी लिखा जा सकता है कि density is equal to mass divided by volume या एम ओवर we. इसके यूनिट ये होंगे किलोग्राम पर मीटर क्यूब। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आपको पहले बताया जा चुका है, सॉलिड्स, लिक्विड्स और गैसेस के मॉलिक्यूल्स हर वक्त हरकत करते रहते हैं। हरकत करते वक्त ये एक दूसरे से टकराते हैं और बीकर की वॉल से भी टकराते हैं। जब ये मॉलिक्यूल्स बीकर की वॉल से टकराते हैं तो ये उनके ऊपर एक कुव्वत या फोर्स लगाते हैं। एक इकाई रकबा के लिए ये फोर्स प्रेशर कहलाती है। प्रेशर को यूँ लिखा जाता है कि pressure is equal to force divided by area या एफ ओवर ए। इसका यूनिट पास्कल होता है। सॉलिड्स के अंदर वज़न जितना ज़्यादा होगा उतना ही प्रेशर ज़्यादा होगा। अगर एक सॉलिड को एक मेज़ या फिर ज़मीन पे रखा जाए तो ये अपने वज़न के मुताबिक इस मेज़ के ऊपर फोर्स लगाता है। थर्ड लॉ ऑफ मोशन के मुताबिक ये मेज़ भी इसके ऊपर इतनी ही कुव्वत लगाएगा जिसकी वजह से ये सॉलिड आपको साकिन नज़र आता है। लिक्विड्स में प्रेशर लिक्विड की डेंसिटी और गहराई पर मुनहसिर है। आइए ये समझने के लिए एक तजर्बा देखते हैं। अगर एक डब्बे में एक तरफ तीन मुख्तलिफ गहराइयों पर सुराख करें और इसमें पानी भरें तो आप देखते हैं कि सबसे नीचे वाले सुराख में से निकलने वाला पानी सबसे ज़्यादा दूर जाता है, जबकि बाकी दोनों सुराखों में से पानी ज़्यादा दूर नहीं जाता। इससे ये बात साबित होती है कि जितनी गहराई ज़्यादा होगी इतना ही प्रेशर ज़्यादा होगा। लिक्विड्स के प्रेशर में डेंसिटी और गहराई के अलावा दो और असूल अमल करते हैं जो कि कुछ यूँ हैं। जिस बर्तन में माया या लिक्विड रखा गया हो, इसकी दीवारों पर लिक्विड का दबाव अमूदन अमल करता है। माया के अंदर किसी गहराई पर वाक़ नुक्ते पर दबाव हर सिमत में यकसां होता है। ये पास्कल्स लॉ है।
लिक्विड्स को जिस चीज़ में भी रखा जाए वो इसके वॉल्स के नॉर्मल प्रेशर लगाता है। अगर ये प्रेशर एक एंगल बनाता हुआ लग रहा होता तो हमें पानी हिलता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन के मुताबिक जिस्म उसी सिमत में हरकत करता है जिस सिमत में उस पर कुव्वत लगाई जाए। मगर हमें पानी हरकत करता हुआ नज़र नहीं आ रहा, जिसका मतलब ये है कि कुव्वत दीवारों के नॉर्मल लग रही है। और थर्ड लॉ ऑफ मोशन के मुताबिक बीकर की दीवारें भी इतनी ही कुव्वत पानी पर लगा रही हैं जिसकी वजह से पानी साकिन है। लिक्विड्स हर सिमत में बराबर प्रेशर लगाते हैं। ये पास्कल्स लॉ है। आइए इसको एक तजर्बे की मदद से देखते हैं। ये एक सिरिंज है जिसके साथ टेनिस बॉल लगाई गई है और इसमें मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर सुराख किए गए हैं। अब अगर इस बॉल में मौजूद पानी पर इस सिरिंज की मदद से कुव्वत लगाई जाए तो आप देखेंगे कि सारे सुराखों में से एक ही प्रेशर से पानी बाहर निकलता है। लिक्विड्स और सॉलिड्स की तरह गैसेस भी प्रेशर लगाती हैं, लेकिन लिक्विड्स और सॉलिड्स में ये प्रेशर उनके वज़न की वजह से होता है, जबकि गैसेस में प्रेशर गैसेस के मॉलिक्यूल्स का सिलेंडर की दीवारों से टकराने की वजह से होता है। आप जानते हैं कि हवा गैसेस का एक मिक्सचर है, सो वो ज़मीन पर मौजूद हर चीज़ के ऊपर एक प्रेशर लगाती है। इसको एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहा जाता है। सी लेवल के ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर 100,000 पास्कल के बराबर होता है। किसी भी गैस के प्रेशर को नापने के लिए जो आला इस्तेमाल किया जाता है उसको मैनोमीटर कहा जाता है। अज़ीज़ तलबा, आपने अक्सर मुशाहिदा किया होगा कि जब किसी लकड़ी के टुकड़े को पानी में डबोया जाए तो ये उछल कर ऊपर आ जाता है। इसका मतलब ये है कि पानी के अंदर से इस पर कोई कुव्वत लग रही है जो इसको ऊपर की तरफ उछाल देती है। इसको बायोसी या अपथ्रस्ट कहते हैं। जो भी चीज़ पानी के अंदर या किसी लिक्विड के अंदर डाली जाए उसके ऊपर अपथ्रस्ट उसके वॉल्यूम के बराबर अमल करती है। जब भी कोई जिस्म लिक्विड में डाला जाए तो इस पर एक बायोन्ट फोर्स अमल करती है जो कि इसके वज़न के बराबर होती है। ये आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल है या असूल आर्शिमीदस है। अगर पानी में डाली जाने वाली चीज़ का वज़न इस बायोन्ट फोर्स से ज़्यादा हो तो वो पानी में डूब जाती है और अगर इस चीज़ का वज़न इस बायोन्ट फोर्स से कम हो तो वो पानी पर तैरने लगती है।
इस बायोन्ट फोर्स की वजह से हम तैरते हैं और बड़े बड़े बहरी जहाज़ समंदर की सतह पर हरकत करते हैं। आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल ना सिर्फ लिक्विड्स के लिए बल्कि गैसेस के लिए भी दुरुस्त है। इसकी वजह से हॉट एयर बलून्स उड़ाए जाते हैं। अजीज़ तलबा, आइए आज के प्रोग्राम के अहम नुकात को एक बार फिर दोहरा लेते हैं। किसी भी ठोस जिस्म की ये खसूसियत होती है कि वो हर उस कुव्वत की मुज़ाहिमत करता है जो इसके हुज्म, शक्ल या इसकी लंबाई में तब्दीली लाने की कोशिश करे। इसको इलास्टिसिटी कहते हैं। वो कुव्वत जो कि एक यूनिट एरिया या इकाई रकबे पे लगाई जाए, इसको स्ट्रेस कहते हैं। स्ट्रेस को यूँ भी लिखा जा सकता है कि stress is equal to force divided by area या एफ ओवर ए। इसके यूनिट ये होंगे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अगर किसी तार पर जिसकी लंबाई कैपिटल एल है उसके ऊपर कुव्वत लगाई जाए और उसकी लंबाई स्मॉल एल बढ़ जाए तो strain small L over capital L होता है, जहाँ पर कैपिटल एल तार की लंबाई है और स्मॉल एल तार की लंबाई में इजाफा है। किसी भी ठोस जिस्म में लाई जाने वाली तब्दीली इसके ऊपर लगाई जाने वाली कुव्वत के बराबर होती है। ये हुक्स लॉ है। या फिर इसको यूँ लिखा जा सकता है कि stress divided by strain is equal to E constant. अगर किसी ऐसी चीज़ पर कुव्वत लगाई जाए जिसकी लंबाई तब्दील हो जाए तो ये कांस्टेंट यंग्स मॉडुलस कहलाता है और ये वाई से जाहिर किया जाता है। इकाई हुज्म में कमियत की मिकदार को डेंसिटी कहते हैं। डेंसिटी को यूँ भी लिखा जाता है density is equal to mass divided by volume या एम ओवर we. इसके यूनिट ये होंगे किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इकाई रकबे पर लगने वाली कुव्वत प्रेशर कहलाती है और प्रेशर को यूँ लिखा जा सकता है कि pressure is equal to force divided by area या एफ ओवर ए। इसका यूनिट पास्कल है। लिक्विड्स के अंदर प्रेशर डेंसिटी और लिक्विड की गहराई के अलावा दो असूलों पर मुश्तमिल होती है, वो ये हैं। जिस बर्तन में माया या लिक्विड रखा गया हो इसकी दीवारों पर लिक्विड का दबाव अमूदन अमल करता है।
माया या लिक्विड के अंदर किसी गहराई पर वाक़ नुक्ते पर दबाव हर सिमत में यकसां होता है। जब भी कोई जिस्म लिक्विड में डाला जाए तो इस पर एक बायोन्ट फोर्स अमल करती है, जो कि इसके वज़न के बराबर होती है। ये आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल या अरसूल आर्शिमीदस है। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का प्रोग्राम मादा या मैटर के बारे में था। अब इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।